नमस्कार हमारे किसान साथियों, आप लोगों का मेरे चैनल Enaya goat farm पे बहुत बहुत स्वागत है। और वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। दोस्तों, ये जो खसी पालन के शौकीन लोग हैं उनके लिए ये वीडियो है, जो खसी पालने के, बकरी पालन में जो जिन्हें शौक़ है, पैसा कमाने की तो अलग बात है, जिन्हें शौक़ है। ये बकरा जो आप देख रहे हैं कितना तंदुरुस्त, कितना अच्छा है। ये वीडियो लखनऊ की है। एक हमारे जानने वाले हैं जिनसे फ़ोन पे ही बात हुआ है, उन्हीं भाई साहब को बकरा पालन का शौक़ है, कमाई कम लेकिन शौक़ ज़्यादा है, आमदनी भले ना हो लेकिन उनका ये जो देख रहे हैं खसी कितना तंदुरुस्त, गर्दन और पीछे का हिस्सा आप लोग देखिए, पेट देखिए, इसका रीढ़ देखिए, कितना अच्छा तैयार खसी है। दोस्तों ये आप देख रहे हैं क्या खिला रहे हैं, चना आप लोग देख रहे हैं, चना खिला रहे हैं। खिलाई बहुत अच्छे से करते हैं। हमारी बात हुई थी तो बताया कि खसी को या बकरी को दवा वही दिया जाता है कि मतलब कोई दिक्कत है, जैसे बुखार है तो दवा खा के सही हो जाओ, तो अगर कम खुराक खा रहा है तो उसका दवा दिया जाता है कि हाँ इसका लीवर सही हो जाए, इसके अंदर कोई समस्या हो सही हो जाए, तो वो भी हफ्ते में देते हैं, मतलब एक हफ्ते पे दे देते हैं शाम के टाइम। तो उनसे बातचीत हुआ है, मुलाकात भी होगा, फ़ोन पे बात हुआ है। तो दोस्तों आप इनके खसी तो देख ही रहे हैं कि क्या खा रहे हैं, खसी में इतना चमक क्यों है, देख रहे हैं आप लोग। देसी को भी विदेशी बनाने की भाई के अंदर कला है। कितना खूबसूरत ये आप लोग देख सकते हैं चमक खसी के अंदर। चना खिलाते हैं और एक पाव भूसे में एक किलो चोकर मिला के खिलाते हैं, कई चीज़ मतलब मिक्स करके खिलाते हैं। तो खिलाई पिलाई पे बहुत ध्यान देते हैं और कहते थे कि टॉनिक देते हैं कि मतलब कोई दिक्कत है तो उसका सही हो जाए, खुराक और बढ़े। जितना अधिक आप भरपेट भोजन कराएंगे उतना अच्छा खसी आपका तैयार होगा। तो दोस्तों ये लखनऊ के अंदर ऐसे ऐसे अच्छे क्वालिटी के बकरे जो पाले जाते हैं, शौक के लिए पाल रखे हैं भाई साहब, और कहीं पे ज़मीन मतलब लेके काम हो रहा है। हमें तो वीडियो क्लिप भाई ने दिया है कि हाँ चलो देख लो मेरे बकरे। तो दोस्तों बकरे बहुत खूबसूरत था, वो पहले वाला बकरा तो आप लोगों ने देखा ही होगा कितना खूबसूरत, ये भी बहुत अच्छा बकरा है। बकरा कोई भी हो लेकिन जब आप लें तो अच्छे नस्ल के बकरे लें और अच्छे सुंदर बकरे लें, हष्ट पुष्ट हड्डी तब छोटे बच्चे जब पालने के लिए लें, वही बकरे बहुत अच्छे चलेंगे खिलाई पिलाई के लिए। ये देखिए, ये पीछे जो आप लोग धोती जैसा बाल देख रहे हैं, ये तो इस टाइम हम बता रहे हैं ये शायद राजस्थान की नस्ल या आगरा साइड की नस्ल है। तो ये बहुत खूबसूरत ये धोती जैसा जो इनके पीछे बाल रहता है दोनों पैर के बीच में, यही इनकी पहचान है, शायद ये सिरोही है।
तो दोस्तों, मेन चीज़ है कम पालिए, दस पालिए भाई साहब ने हमें बताया, लेकिन उन्हें देख रेख, खिलाई पिलाई और अच्छे प्रजात के पालिए। सौ पालने से अच्छा है दस पालिए। और दस पालिएगा, इनके खसी भी अस्सी हज़ार, पचासी हज़ार के भाई साहब के बिकते हैं। तो मुझसे बात हुई और काफ़ी जानकारियाँ दिए हैं। जब इनसे मुलाकात होगी दोस्तों तो आप लोगों तक वो वीडियो ज़रूर पहुंचेगी कि कौन से भाई साहब हैं। तो आप लोगों ने इनके जो खसी देखे हैं, आप हमसे कमेंट बॉक्स में राय लेना चाहते हैं तो राय मिल जाएगी, क्योंकि भाई साहब तुरंत बताएँगे, बहुत जानकार आदमी हैं और बहुत अच्छी अच्छी बातें हमें बताए हैं और कैसे खसी को तैयार किया जाता है, कैसे ते मतलब इनको क्या खिलाया जाता है दोस्तों क्या क्या करना चाहिए। तो आप लोगों ने तो स्वयं वीडियो में देखा है कि पहले तो चना खिलाते हैं, गेहूं भी खिलाते हैं, भूसे में चोकर चोकर एक किलो रहता है, भूसा ढाई सौ ग्राम रहता है, ऐसे मिक्स करके देते हैं। और इस खसी जिस जात का भी है, लेकिन इसके बाल तो आप लोग समझ ही गए हैं कि कितना अच्छा है। तो दोस्तों हमारे चैनल पर ऐसे ही बने रहिए। अगली मुलाकात हमारी होगी किसी अन्य वीडियो में।